Hello everyone, welcome to Vivekananda Agriculture Academy. आज की इस वीडियो में बात करेंगे UPCATET 2023 की expected cutoff के बारे में। कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस पर, कितने मार्क्स पर, किस कैटेगरी में, किस कोर्स में एडमिशन होने की संभावना है। एग्जाम देने के बाद हर किसी मन में एक डाउट रहता है, हमने इतने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं, अब उसमें कितने गलत होंगे वो तो रिजल्ट आने पर पता चलेगा, लेकिन फिर भी जितने नंबर क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं शायद उतने अगर सही होंगे तो हम इस कैटेगरी से हैं, हमारा इसमें सिलेक्शन हो सकता है। ये जानकारी हर किसी के मन में जानने के लिए होती है और उत्साहित भी रहते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं आपके एग्जाम के बारे में। UPCATET एग्जाम में तीन टाइप के स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करते हैं यूजी कोर्स के लिए, जिसमें आपका एक होता है PCB ग्रुप और एक होता है आपका PAG यानी एग्रीकल्चर ग्रुप और एक होता है मराठूटा ग्रुप जिसका नाम है PCM group. UPCATET exam इतना अच्छा एग्जाम होता है जिसका ना कोई पैटर्न है, ना सिलेबस है, ना मॉडल पेपर आता है, ना आंसर की आती है। कई क्वेश्चन मिस भी होते हैं उसमें, कई क्वेश्चन के ऑप्शन नहीं मिलते हैं। ये सब जानकारी आपको सबको पता है। PAG ग्रुप में कल केमिस्ट्री थी नहीं, मतलब पैटर्न में सिलेबस में केमिस्ट्री दिया है, सब इतने क्वेश्चन केमिस्ट्री से आएंगे, फिजिक्स के आएंगे, मैथ आएंगे। लेकिन इस बार PAG ग्रुप में क्या हुआ है कि एक क्वेश्चन एग्रीकल्चर का, दूसरा बायो का है, फिर तीसरा उसमें सॉइल साइंस का है, चौथा आपका फिर उसमें फिजिक्स का है, फिर आपका मैथ। इस तरीके से कई तरीके से बेकार पेपर आया है। फिलहाल करने वाले लोग तो खैर टॉप करेंगे, मुझे पता है। सबसे पहले बात करते हैं PCB ग्रुप में। इसमें सबसे अच्छा जो पोर्शन आया है वो बायो आया। उसमें भी मैं आपको बता दूं, इसमें जो केमिस्ट्री आई है वो ऐसी केमिस्ट्री है जैसे PAG ग्रुप में केमिस्ट्री आती है, इस टाइप केमिस्ट्री आती है। हालांकि वो लेवल नहीं है, लेकिन फिर भी बात कर लेते हैं। टोटल मिला के हमारे पास में यहाँ पर तीनों के लिए, तीनों ग्रुप के लिए 200 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने होते हैं। 200 क्वेश्चन में कितना नंबर क्वेश्चन अटैम्प्ट हुए, हालांकि PCB वाले मोस्टली बच्चे जो नीट वाले भरते हैं कई लोग, वो केवल एक ही उनका चारा होता है, हमें केवल यहाँ से वेटनरी साइंस करनी है यानी बीबीएससी करनी है। बाद बाकी अदर जो लोग कोचिंग वाले होते हैं, चूँकि वो वेटनरी तक पहुँच नहीं पाते हैं, तो यहाँ पर बात करेंगे बीएससी एग्रीकल्चर बारे और, और भी बारे में। बायो में 80 क्वेश्चन में सबसे सिंपल क्वेश्चन इसमें लगभग बच्चों ने 70 से 80 क्वेश्चन तक केवल अकेले बायो में किए हैं। तैयारी किया होगा, अच्छा बच्चा होगा, टॉप स्टूडेंट, तो 80 का 80 अटैम्प्ट किए हैं, नहीं तो उसने 60-70 क्वेश्चन 60 क्वेश्चन अटैम्प्ट किया है। हम टोटल मिला के बात कर लेते हैं। केमिस्ट्री में सबसे अच्छा पेपर आया है। केमिस्ट्री में किसी किसी बच्चे ने 45, ऐसा बच्चा कोई होगा शायद जिसने 40 कम 5 से कम अटैम्प्ट किया होगा, ऐसा पेपर ही था। हम लोग कुछ पेपर हमको प्राप्त हुए बच्चों द्वारा क्वेश्चन लिखे हुए, बच्चे कुछ क्वेश्चन लिख लाते हैं, तो हम लोग आज यूट्यूब पर करवाएंगे। बायो पेपर है ओरिजिनल, करीब 65 क्वेश्चन बायो के भी हैं 80 में से, और केमिस्ट्री का पूरा पेपर है, आज हम लोग उसको यूट्यूब पर सॉल्व करवाएंगे, ठीक है। हालांकि पेपर मिलता है कि कुछ बच्चे पेपर क्वेश्चन बताते हैं, कई जब बताते हैं ऐसे सेम क्वेश्चन होते हैं, तो हम लोग उसको जो है यूट्यूब पर करा देते ताकि जानकारी मिल जाती है हाल ही में कि ये पेपर हुआ था वास्तव में, और अगले साल जो बच्चे तैयारी करते हैं उनको लेवल पता चल जाता है उसका लेवल क्या है, ठीक है।
तो हम अगर टोटल बात करें, हाँ बायो फिजिक्स में भी ऐसी कहानी है, फिजिक्स में पढ़ने वाला बच्चा जो अगर होगा ना तब भी उसका 30 से 40 क्वेश्चन 45 क्वेश्चन तक सही होगा। यानी अगर हम यहाँ पर बात करें एवरेज विद्यार्थी कितने नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, हाँ जीके जो क्वेश्चन आता है इसमें 20 क्वेश्चन जीके थोड़ा टफ सुना जा रहा है, लेकिन कुछ बच्चों ने पढ़ा नहीं होगा, शायद टफ लगता है। तो जीके में कोई भी स्टूडेंट मैं समझता हूँ 10 से 15 क्वेश्चन आसानी से कर ही सकता है जीके। हालांकि इतना मेजर पार्ट नहीं, लेकिन कुछ न कुछ रोल तो इंपॉर्टेंट वहाँ उसका भी है। तो बायो अगर मैं अगर बात करूं एवरेज विद्यार्थियों की, यानी जो बच्चे एग्रीकल्चर तैयारी करते हैं एंट्रेंस के BSc.ag हॉर्टिकल्चर के लिए, मिनिमम बायो में बच्चों ने 120 से लेकर के और 150 क्वेश्चन तक अटेम्प्ट किए हैं। ये बायो वालों का स्कोर रहा है। अब कई ऐसे बच्चे होंगे जो कैटेगरी के हिसाब से अगर देखा जाए तो मान लो S C S T category का हो सकता है किसी ने 100 क्वेश्चन में किए हो, हो सकता है किसी ने 90 क्वेश्चन में किए हो। बात करें कट ऑफ, अभी बता रहा हूँ एवरेज मतलब मिनिमम क्वेश्चन 120 से लेकर 50 तक बच्चे पहुंचे हैं। हम अगर PAG ग्रुप की बात करें तो वही एवरेज आपका PAG ग्रुप का भी, मतलब किसी बच्चे ने ऐसा हमने नहीं सुना है कि अपने 120 क्वेश्चन से कम किया है। और 120 क्वेश्चन से लेकर के PAG ग्रुप में 170 क्वेश्चन तक बच्चों ने अटैम्प्ट किए हैं। मतलब जो साल भर पढ़ने वाले बच्चे होते हैं, जिनको हम जानते हैं कि इनकी रैंक अपने संस्थान में भी आती रही है, हर एक टेस्ट में भी आता रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि उनका क्वेश्चन इतना तक सही है। अब उसमें कितना क्वेश्चन मान तब भी उनके 160 क्वेश्चन तक। अब देखो जो रैंक यहाँ पर बनती है यूपी में, UPCATET की, PAG ग्रुप के बच्चे PAG ग्रुप में अलग अपनी रैंक ले आते हैं, किसी के PAG ग्रुप में फर्स्ट रैंक हो, हो सकता है ऑल ओवर जो कंबाइंड रैंक होती है वो अलग रैंक हो, ऐसा कई बार हो जाता है। मान लो PAG ग्रुप में उसकी फर्स्ट रैंक है, ठीक, और ऑल ओवर उसकी मान लो यहाँ पर जो है 500 रैंक है, तो कई बार ऐसा हो जाता है ग्रुप रैंक यहाँ पर अलग अलग आती है। लेकिन जब हम लोग काउंसलिंग कराते हैं उसमें वहाँ पर कोई रिजर्वेशन नहीं है। ऐसा नहीं है कि PAG ग्रुप की सीट CSM इतनी है, मैथ की इतनी सीटें हैं, PCM PCB PAG का यहाँ पर कोई कोटा नहीं है। जिसकी लाठी उसके बाद जितना नंबर क्वेश्चन जो करेगा वो आएगा। इसमें ये सबसे अच्छा, अच्छा क्या मतलब, अच्छा मतलब टॉप में कह सकते हैं, ये हमारा सबसे घटिया एग्जाम होता है UPCATET का। देखिएगा अब हम बात करते हैं यहाँ पर जो है इतना क्वेश्चन आपके यहाँ हो गया। मैथ में सबसे जो खराब पेपर आया है वो मैथ वाले बच्चों को हुआ है। कल हम रिपोर्टिंग करने गए तो वहाँ पर कई बच्चे हमारे संस्थान के भी थे, कुछ इधर उधर के भी थे, टॉपर्स के भी थे। मैथ इतना घटिया पेपर आया, कोई बच्चा पढ़ने वाला शायद 20 से 25 क्वेश्चन कर पाया घंटे में, डेढ़ घंटे में। मुझे ही लगता है कि मैथ पेपर करने वाला बच्चा 110 क्वेश्चन क्रॉस किया होगा। मतलब मैथ वाला बच्चा होगा अच्छा अगर किया होगा ना 110 क्वेश्चन क्रॉस किया होगा, और एक सौ एक दस से लेकर बीस तक क्वेश्चन मुझे ही लगता है कि इसने क्रॉस किया हो। इतना पेपर टफ मैथ का आता है। फिर भी आप देखिए कई यूट्यूब पर चमन लोग आपको मिल जाएंगे जो कहेंगे मैथ का पूरा पूरा फंस गया है, सारे बच्चे जो है मैथ वाले करके आए हैं। ये धोखाबाजी होती है आप लोगों के साथ, और ये साल भर आप लोग ऐसे देखते रहते हैं, जब रिजल्ट आता है पेपर दे तब आपकी आंखें कान खुलते हैं, तो समझ में आता है फिर जुलाई में आपको क्या करना है। ठीक, तो इस तरीके से मैथ पेपर आता है। तो मैथ वाले बच्चे हमें लग रहा है कि PCM ग्रुप का पेपर इनको बंद कर देना चाहिए, सबसे अच्छा तरीका यही है। और फिर बात एक और है, अगर आपको लग रहा है यूपी का टफ है, वास्तव में टफ है यूपी का मैथ वाले बच्चों के लिए, आपने CUET एग्जाम भी दिया होगा, और अगर CUET एग्जाम क्रॉस अगर मान लो मोस्टली बच्चे निकाल ले जाएंगे क्योंकि यहाँ पेपर अच्छा आता है। अगर ये नहीं हो पाता, मैं आप तरीका बता रहा हूँ आपके लिए, अभी आप MPPAT एग्जाम भर दीजिएगा। यूपी से कहीं 10 गुना यूनिवर्सिटी, अच्छी यूनिवर्सिटी, टॉप यूनिवर्सिटी एमपी में है। यूपी में इतनी अच्छी यूनिवर्सिटी नहीं है। यूनिवर्सिटी जो है वो केवल PAG ग्रुप के लिए मान लीजिएगा, PCB के मान लीजिएगा, लेकिन PCM वाले बच्चों को चूंकि 80 क्वेश्चन मैथ में सॉल्व करना आसान नहीं है, टीचर सॉल्व नहीं कर सकते 20 क्वेश्चन एक घंटे में, ठीक है, लेकिन बच्चे कहाँ से कर पाएंगे? पेपर ही ऐसा लेवल ही इसका अच्छा आता है, इससे अच्छा लेवल तो CUET का आता है, एमपी का आता है। तो इसलिए अगर आप PCM ग्रुप से हैं और पेपर मुझे लग रहा है खराब 100% हुआ होगा, अगर CUET क्रॉस नहीं हो पा रहा है तो अभी आपके पास चारा है, आप MPPAT एग्जाम दे सकते हो। भले ही यहाँ पर आपके लिए पेड सीट है, जनरल से जाएंगे, लेकिन मुझे लग रहा है कि 200 क्वेश्चन इसमें होते हैं, निगेटिव मार्किंग होती नहीं है। अगर 200 क्वेश्चन में अगर आप यहाँ पर 115 क्वेश्चन तक कर ले जाते हैं तो आराम से, चूंकि एक क्वेश्चन एक नंबर का आता है, तो आराम से आपको MPPAT में अच्छी यूनिवर्सिटी है, ग्वालियर में है, ठीक है, और आप उसमें पा सकते हैं, ठीक है। तो आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि थोड़ा सा ख़राब लगता है हमें भी, क्योंकि जो अच्छे बच्चे होते हैं 20-25 क्वेश्चन कर पा रहे होंगे, जो इधर उधर वाले थे वो शायद 10 क्वेश्चन तक क्रॉस नहीं किए होंगे, क्या उनको दिल पर बीतती, शायद वही लोग समझ पाएंगे, ठीक। लेकिन यूट्यूब की दुनिया में झूठ बोलने वालों की कमी नहीं। अभी आप देखिए कैसे ड्रामा करते हैं लोग, जो है जुलाई में एडमिशन लेना है तो क्या करेंगे, बोलेंगे। फिलहाल हम लोग आज बात करते हैं इसमें कट ऑफ के बारे में, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन तक कट ऑफ आपकी जा सकती है। अब हम बात करते हैं सबसे अच्छा जिस बार जो रहेगा सिलेक्शन का रेशियो, वो बायो और ए PAG ग्रुप वालों के बराबर बराबर रहेगा, क्योंकि जितना अटेम्प्ट क्वेश्चन बायो वाले हैं लगभग उतना ही क्वेश्चन आपके PAG वालों ने किए हैं, तो इनका कोटा बराबर बराबर रहेगा। PCM का सिलेक्शन UPCATET में ना के बराबर होगा। हो सकता है उनकी PCM में UPCATET का, और कई ऐसे बच्चे होते हैं, मैं सही आपको बता दूं, जिनका PCM से UPCATET नहीं निकलता, लेकिन CUET में बहुत अच्छी रैंक से निकल जाते हैं, क्योंकि उस पर फोकस ही करते हैं वो, इसलिए। और एक चीज़ आप, आप ये भी जानते हैं कि UPCATET अगर आप नहीं निकलता है तो आप और कहीं भी जा सकते हैं, क्योंकि 80 क्वेश्चन मैथ में आता है, 50 फिजिक्स, हालांकि फिजिक्स में थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, न्यूमेरिकल बहुत कम आते हैं, और वो तभी आप पढ़ो जब आपने NCERT अच्छे से पढ़ा हो। तो इनका सिलेक्शन इस बार रहेगा, और जो बच्चे PCM वाले होंगे इनका सिलेक्शन बिल्कुल ना के बराबर होगा। ये हकीकत है, शायद जिसने मैथ पेपर दिया होगा, कहीं भी पढ़ता हो समझ जाएगा हाँ ये बात कितने हद तक सही है और कितने हद तक ये गलत है। तो देखिएगा, अब हम बात करते हैं आपको कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन से। अगर आप वेटनरी साइंस चाहते हैं BBSc, तो एक सौ अगर पैंतालीस क्वेश्चन तक अगर आपके सही हैं, यानी 145 क्वेश्चन प्लस आपके सही हैं, तो मान लो आपको 100% वेटनरी कोर्स आपको मिलेगा। अब कुछ ऐसे उबलते हुए बबूले मिल जाएंगे, बलबूले, जो कहेंगे सर हम इतने क्वेश्चन करके आए, लेकिन रियल रिजल्ट जब आएगा, आएगा तो शायद जानकारी हो जाएगी, ठीक है। तो वेटनरी साइंस के लिए आपको, और ये बच्चे वेटनरी साइंस तो इतने पर आराम से पा जाएं, कोई दिक्कत उनको नहीं है। लेकिन हम बात करेंगे जनरल कैटेगरी में BSc एग्रीकल्चर के बारे में, जिसके लिए सभी लोग मोस्टली परेशान रहते हैं BSc.ag के लिए।
इसमें 110 क्वेश्चन प्लस आपके होने चाहिए तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। यानी एक क्वेश्चन 3 नंबर को होता है, तो आप ऐसे कर सकते हो 330 अगर मार्क्स आपके आए हैं तो आपका सिलेक्शन यहाँ पर 100% हो जाए। अभी हम रैंक डिसाइड यहाँ पर नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उतना अभी 100% करेक्टली आइडिया नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर रैंक डिसाइड नहीं करेंगे। लेकिन क्वेश्चन आपने किया है तो जानकारी होगी हमने इतना क्वेश्चन किया है। अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी, तो ओबीसी जन ओबीसी और जनरल में ज़्यादा फर्क नहीं होता है। 105 क्वेश्चन तक अगर आपके होंगे प्लस में तब भी आप सिलेक्शन यहाँ पर बीएससी एग्रीकल्चर के लिए पा सकते हैं। अब हो सकता है कि आप हॉर्टिकल्चर मिला तो 100 पर मिल गया, 95 पर मिल गया, वो एक अलग बात है। मैं कर रहा हूँ मोस्टली बच्चे यहाँ पर बीएससी एजी के लिए बात, भाई कोर्स तो कई सारे होते हैं। PCM वाला बच्चा हो सकता है उसकी 3000 रैंक है, हो सकता है बीएससी एजी ना मिलो बीटेक डेयरी ले लेना। अगर और कोई एग्जाम नहीं निकल पाता तो मान लो PCM से आपने एक साल ड्रॉप किया, कहीं तैयारी किया, अब आप तैयारी करने मन भी नहीं कर रहा है, तो आप बीटेक एजी, बीटेक डेयरी और जो कोर्स होते हैं जिन पर ज़्यादा रैंक होने पर भी सिलेक्शन आपका हो जाता है, तो आप वहाँ भी ले सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर एससी कैटेगरी के बारे में। एसटी कैटेगरी के स्टूडेंट्स होगा अगर 95 क्वेश्चन तक होंगे उसके तो बहुत आसानी सिलेक्शन मिल जाएगा। एसटी कैंडिडेट अगर आप होंगे तो मैं समझता हूँ 85 क्वेश्चन तक अगर आपने किए होंगे तो भी सिलेक्शन आपका आसानी से मिल जाएगा। बाद बाकी बहुत सारे यहाँ पर कोर्स होते हैं उनमें आप आसानी से सिलेक्शन ले सकते हैं, ठीक है। बाद बाकी यहाँ पर कुछ फिजिकल हैंडीकैप्ड होंगे, ठीक है, और कैटेगरी में भी होते हैं रिजर्व में, तो वो उसी हिसाब से अपने क्वेश्चन को देख सकते हैं कितना क्वेश्चन हमारा सही हुआ। तो फिलहाल चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। मैथ वाले बच्चों के लिए मैं ज़रूर कहना चाहता हूँ, अगर आपका पेपर बिगड़ गया है, तैयारी अच्छा किया है, तो आप MPPAT एग्ज़ाम भर दीजिए। मैं बार बार आपसे बोल रहा हूँ, ये एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा एग्ज़ाम होता है और इसमें अदर्स स्टेट के लिए जो सीटें रिजर्व हैं, यानी जो जनरल से जो इसमें जो पेड सीट है वो आप ही सबके लिए होती है। इसमें मोस्टली बच्चे मैं देखता हूँ यूपी ज़्यादा बिहार वाले भर जाते हैं, क्योंकि बिहार वाले ज़्यादा बच्चे पढ़ते भी हैं और सीट पा भी जाते हैं। तो आप भी इसमें जा सकते हैं, कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल जो भी हमें क्वेश्चन प्राप्त हुए हैं आज हम लोग इसको यूट्यूब पर जरूर कराएंगे, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के जो भी हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक से जरूर करिएगा किसी भी ग्रुप में, ताकि जानकारी अच्छे लोगों तक पहुँचे। धन्यवाद।